अभिषेक, आप जहां मौजूद हैं वह, वही तो आज आज चर्चा का विषय है, क्योंकि पूरी तरह से तस्वीर बदल जाएगी इस पूरे इलाके की जहां पर आप मौजूद हैं। एक बार तो नजारा दिखा दीजिए, मुझे पता है कई लोग हैं जो आतुर हैं इस वक्त अपनी अपनी बात कहने को, लेकिन एक बार शाम के पहर का जरा वहां का नजारा दिखा दीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल अंजना, मैं इस नजारे से शुरुआत करता हूं। हम इस वक्त उस कॉरिडोर में हैं जिधर से प्रधानमंत्री आज बाबा विश्वनाथ के दर्शन को गए थे। ये कॉरिडोर है सीधा गंगा की तरफ से जो रास्ता आता है, और इस तरफ ये बड़ी सी आप जो बड़ा जो दरवाजा, बड़ी जो दीवार द्वार देख रहे हैं, ये मुख्य दरवाजा है जब आप kashi corridor में प्रवेश करते हैं। लेकिन काशी जो है सिर्फ और सिर्फ आध्यात्म की नगरी नहीं है, बल्कि आज प्रधानमंत्री मोदी ने कहीं ना कहीं सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के प्रतीक के तौर पर भी इसे सामने रख दिया है। ये जो kashi corridor है, इसमें भारत माता की मूर्ति लगी है, इसमें अहिल्याबाई होलकर की मूर्ति लगी है, और इसमें वो पुराने तमाम मंदिर आपको संरक्षित दिखाई दे रहे हैं जो कि इस कॉरिडोर के दौरान निकले थे। प्रधानमंत्री ने यहां पर जिस तरीके से जो श्रमिक हैं, जो श्रम का उन्होंने सम्मान किया, जिस तरीके से उन्होंने आज औरंगजेब की चर्चा छेड़ दी, तो ये अंजना, ये मान लीजिए कि ये आज का जो दिन था, ये भव्य अनावरण के साथ साथ भव्य BJP का अपना एक जो सांस्कृतिक राष्ट्रवाद है उसको भी उन्होंने पूरे देश और दुनिया के सामने रख दिया है कि देखिए ऐसा होगा उनका मॉडल। कई लोग हैं इस वक्त हमारे साथ, छोटे छोटे, उनसे हम सवाल लेने की कोशिश करते हैं। कैसा लगा आपको और क्या अच्छा लगा?
बहुत ही अच्छा लग रहा है। बनारस में इतना बड़ा बदलाव ये मुमकिन नहीं था, लेकिन ये हमारे युग पुरुष प्रधानमंत्री ही हैं जो ऐसा।
हम्म
प्रधानमंत्री जी की वजह आपको, आप लोग भी आए हैं, घुमा आप लोगों ने कॉरिडोर, कैसा लगा?
देखिए, मैं कुछ भी पहले कहूं उससे पहले एक बार उद्घोष हो जाए, हर हर महादेव नमः पार्वती पते हर हर महादेव। देखिए, ये जो पूरा घटनाक्रम है, जो उपलब्धि है, उसको सिर्फ एक शब्दों में कहूंगा कि आप जीवन में कई शिलाओं पे गए होंगे, कई निर्माण आपने देखे होंगे, पर ये सौभाग्य है हमारे प्रधानमंत्री का कि इस मंदिर के जीर्णोद्धार में उनका नाम लिखा जाएगा।
हम्म
नहीं, इससे पहले आप किसी मंदिर में गए होंगे तो किसी सन में किसी राजा ने, किसी और किसी सन में, पर पहली बार प्रजातांत्रिक तरीके से चुने हुए किसी राजा ने किसी मंदिर का जीर्णोद्धार किया। और हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को भी ये सौभाग्य प्राप्त हुआ कि उनके हाथों से रामलला जी अपने मंदिर में गए। ये दोनों धर्म गुरु हैं और इस भारत के इस धना,
तो फायदा आप लोगों को होने जा रहा है।
देखिए, धर्म हमारा वो है, कोर है, इससे फायदा और नुकसान नहीं है।
ठीक है,
हम राम जी के सेवक हैं और आजीवन राम जी के सेवक रहेंगे।
तो अंजना, कई लोग जो पीछे थे, सबके अपने अपने उद्गार, सबके अपने।
मैं मैं लौट रही हूं आपके पास। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैं लौट रही हूं आपके पास अभिषेक। अब आरती की शुरुआत हो गई है, सुधांशु त्रिवेदी जी को भी दिखाइए जरा। सुधांशु त्रिवेदी जी, अब आरती की शुरुआत हो रही है और पीएम पहली बार बोट से पूरी आरती देखने वाले हैं। हर हर महादेव के नारे गूंज रहे हैं। आरती की आवाज आए तो जरूर बता दीजिएगा, वो जरा पहले सुना देंगे अपने दर्शकों को। लेकिन सुधांशु त्रिवेदी जी, पीएम ने कहा नई ऊर्जा है काशी में, आप लोग चाह रहे होंगे कि ये ऊर्जा और उस ऊर्जा पर आप लोगों की मुहर लग जाए।
अंजना जी, जो काशी की ऊर्जा है वो इतनी व्यापक है कि उसके लिए राजनीति और चुनाव तो बहुत छोटी है। जिस क्षण आप काशी विश्वनाथ में श्रद्धा से अपना सर नवाते हैं तो आपका श्रद्धा का वही भाव अमरनाथ से भी जुड़ता है, रामेश्वरम से भी जुड़ता है, सोमनाथ से भी जुड़ता है, मल्लिकार्जुन से भी जुड़ता है, काठमांडू के का-, पशुपतिनाथ से भी जुड़ता है और पाकिस्तान के कटास राज से भी जुड़ता है। राजनीतिक दृष्टि से कोई कहीं भी हो, पूरे राष्ट्र की संस्कृति से एकाकार हो जाते हैं और उसके बाद जानते हैं कहां जुड़ता है। यूरोप की उस सन लेबोरेटरी जिसकी की, अ, लॉबी में भगवान शिव की तांडव करती हुई नटराज की मूर्ति रखी है, जिसने 21वीं सदी की सबसे बड़ी खोज की थी, साइंटिफिक खोज, गॉड पार्टिकल, उससे भी जाके जुड़ जाता है। इसलिए जिसके लिए कॉस्मोलॉजी में सबसे बड़े दुनिया के विद्वान कार्ल सेगन ने कहा था कि विश्व का निरंतर सृजन और विध्वंस कॉस्मिक डांस ऑफ शिवा की तरह है, जो साइंस ने अब खोजा है, ये हिंदू थॉट से मैच खाता है, इसलिए सन लेबोरेटरी में रखी है। इसलिए मैं कहना चाहता हूं, ज्ञान हो, संस्कृति, राष्ट्र हो, ये इतना व्यापक है कि जो लोग इसमें कुछ और देखने का प्रयास कर रहे हैं, मैं सिर्फ ये कह सकता हूं कि वो अपनी क्षुद्र बुद्धि से देखने का प्रयास कर रहे हैं। विराटता से देखिए और जो जिसको कहना हो कहिए। अरे हम तो भगवान शंकर के अनुयायी हैं जिन्होंने विष को धारण करके भी नीलकंठ बनकर जगत का कल्याण किया और जरूरत पड़ने पे प्रलयंकर बनकर पापों का अवसान भी किया। तो मैं सिर्फ एक पंक्ति कहकर उनके लिए बात समाप्त करूंगा, जो शंकर जी के व्यक्तित्व से प्रेरणा मिलती है कि मैं मधु से अनभिज्ञ आज भी जीवन भर विषपान किया है, किया नहीं विध्वंस विश्व का आजीवन निर्माण किया है। पर दूसरा स्वरूप भी है, पर प्रलयंकर हूं महाकाल बन पापों का अवसान किया है और मुट्ठी भर अवशिष्ट भस्म पर आजीवन अभियान किया है, किया नहीं विध्वंस विश्व का आजीवन निर्माण किया है। आज मोदी जी के प्रयासों से जो दिखाई पड़ रहा है, यह निर्माण कभी अहिल्याबाई होलकर ने किया तो उनका नाम जोड़ा है, छत्र रखवाने वाले महाराजा रणजीत सिंह के साथ भी जुड़ा हुआ है, और काशी की वह उदात्त परंपरा जो भगवान बुद्ध से लेके कबीर, संत रैदास सबके साथ जुड़ा हुआ है। परंतु अब जिसको इसमें जो देखना हो अंजना जी वो देखे, जिसको इसमें हिंदू देखना हो हिंदू देखे, जिसको हिंदुत्व देखना हो वो हिंदुत्व देखे। हाँ, एक पंक्ति और कह देना चाहता हूं, छत्रपति शिवाजी का भी उल्लेख किया। आज काशी का यह भव्य स्वरूप जो दिख रहा है ना, उसमें शिवाजी का उल्लेख आवश्यक था। क्यों?
क्योंकि एक ऐसा दौर आया था जब लगा था कि काशी और प्रयाग से सब कुछ समाप्त हो जाएगा उस औरंगजेब के दौर में, जिसे छत्रपति शिवाजी के कवि भूषण ने स्वयं लिखा है कि कुंभकर्ण असुर अवतारी औरंगजेब और काशी और प्रयाग में दुहाई फेरी रब की और तोड़े देव देवालय नगर मोहल्ले के रे, लाखों मुसलमान किए माला तोड़ी सब की। और आगे उन्होंने लिखा था काशी करबला होती, मथुरा मदीना होती, शिवाजी ना होते तो सुन्नत होती सबकी। इसीलिए मैं कहता हूं जो लोग आजकल हिंदू और हिंदुत्व प्रवचन देते हैं, यह उस छत्रपति शिवाजी महाराज का है जिन्होंने हिंदवी स्वराज्य और हिंदू पदपातशाही स्थापित किया था। और आज उसके बाद आने वाले समय में चाहे उनको रणजीत सिंह जी ने, अहिल्याबाई होलकर जी ने करवाया और आज मोदी जी के द्वारा यह कार्य हुआ है। इसलिए मैं कह रहा हूं अतीत से लेके भविष्य तक, ज्ञान से लेके विज्ञान तक, देश से लेके स्वदेश तक एक विराट भव्य स्वरूप सामने आ रहा है और इसमें सब लोगों को इस विषय के ऊपर कहना चाहिए।
जी सुधांशु जी।
एक वाक्य और कह दूं, महात्मा गांधी ने कहा था स्वराज, हमें राज मिला था बीसवीं सदी में, स्व का तत्व का लोप था, यह स्व, स्व के तत्व का उद्भव दिखाई पड़ रहा है।